आज हम पढ़ेंगे कक्षा दस में सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की लिखी हुई उत्साह कविता, उसका पाठ विशेष। इसमें दो कविताएं हैं, उत्साह और At Nahi Rahi है। उत्साह कविता आपको पता है, इसमें कवि जो है वो बादलों को आवाहन करता है और कहते, कहता है कि आकर के सारा यहाँ विनाश कर दो, जितने भी हमारी दुख तकलीफें हैं उनको खत्म कर दो और हमारे अंदर एक नई चेतना की लहर जगाओ। हे क्रांतिकारी बादल। वो बादल से क्रांति करने को कहते हैं। क्रांति मतलब बदलाव लाने को कहते हैं। बदलाव तब आता है जब पुराना खत्म होता है और नया आगे शुरू होता है, तभी बदलाव आता है। और बदलाव ऐसे नहीं आता बैठे बिठाए कि हम सोचे और हो जाए, हमें उसके लिए प्रयास करने पड़ते हैं, आवाहन करना पड़ता है, लोगों को बुलाना पड़ता है। तो यहाँ वो बादल से को क्रांति करने के लिए कह रहे हैं, तो ये एक आवाहन गीत है। निराला बहुत बड़े छायावादी कवि हैं। छायावाद की विशेषता, एक साथ दो तीन अर्थ निकलते हैं, रहस्यात्मकता होती है। इसमें छंद कौन सा है? मुक्त छंद का प्रयोग किया गया, लेकिन तुकांत है। कविता में आगे पंक्तियों में तुकांत है, अंत में आले पाले वाले ऐसे शब्द आपको मिलेंगे। ये एक आवाहन गीत है। बादल निराला का प्रिय विषय, यहाँ भी बादल से बात कर रहे हैं वो, लेकिन निराला का प्रिय विषय रहा है बादल। बादल एक तरफ पीड़ित जनता की इच्छाओं को पूरा करने वाले हैं और दूसरी तरफ नई कल्पना के नए अंकुर निकालने वाले हैं। वो विध्वंसकारी भी हैं और विप्लव कर देंगे और क्रांति भी वही लाएंगे। विध्वंसकारी भी हैं और नई चेतना देने वाले भी हैं, नए कोमल कोपलों को खिलाने वाला भी बादल है। बादल जब बरसता है, बाढ़ आती है तो सब विनाश हो जाता है, और जब वो बादल बरसते हैं, पानी मिट्टी में जाता है तो नए अंकुर भी उगते हैं। तो क्रांतिकारी भी हैं और नवनिर्माता भी हैं। <clears throat> कवि को जो शोषित जनता है, पीड़ित जनता, उसके प्रति बहुत सहानुभूति है। वो कह रहे हैं कि इन सब का दुख दूर करने के लिए हे बादल तुम आओ और जोर से घनघोर आओ और आकर के वर्षा करो और इन सब के दुख हर लो। बादलों के माध्यम से कवि प्रोत्साहन देता है। क्या प्रोत्साहन दे रहा है कि नूतन कविता लिखने का आग्रह। वो कह रहा है नई कविताएं, कवियों को भी वो कह रहे हैं, एक आग्रह कर रहे हैं कवियों से कि बादल जिस तरह आएगा और नई चेतना का संचार होगा तो नई कविताएं लिखो। नई कविता मतलब जितने दुख तकलीफें उन सब के अलावा अब खुशी की कविता लिखो, जीवन में उल्लास की कविता लिखो। क्यों? क्योंकि अभी विनाश होने वाला है, ये सब दुख तकलीफें खत्म होने वाली हैं। अनुप्रास अलंकार, उपमा अलंकार, पुनरुक्ति अलंकार, मानवीकरण, बादल का मानवीकरण किया गया है। तो इन सब अलंकारों का प्रयोग इस कविता में बहुत अधिक किया है। At Nahi Rahi दूसरी कविता जो है, इस कविता में कवि क्या कह रहा है, फागुन की जो सुंदरता है उसके ऊपर इस कवि, ये कविता लिखी गई है। यहाँ पर फागुन की जो ऋतु होती है बच्चों, उस समय प्रकृति अपने चरम पर होती है, मतलब पीक पर होती है। उस समय हर तरफ नेचुरल ब्यूटी फैली हुई होती है। तो उसी ब्यूटी, उसी सुंदरता से कवि जो है वो एकदम उसकी मादकता, मतलब नशा आया हुआ है उसको, फागुन की सुंदरता देख के कवि नशे में है और ये उसमें समा नहीं रही, At Nahi Rahi है।
फागुन के मौसम में सर्वव्यापक सुंदरता को जो सब तरफ दिख रही है उससे मन प्रसन्न है और हृदय में और वह सौंदर्य उसके मन में समा नहीं रहा है। कविता में छोटे छोटे वाक्य हैं, मुक्त छंद है, ये सब बातें याद रखने वाली हैं। छोटे वाक्य, मुक्त छंद है, भाषा सरल है, शुद्ध शब्दों का प्रयोग किया गया, मानवीकरण का, बसंत का, फागुन का मानवीकरण कर दिया, अनुप्रास अलंकार, पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार यहाँ पर देखने को मिलता है और अट पट सट इस तरह के शब्दों से भाषा में एक फ्लो आ गया है, एक प्रवाह आ गया है। तो ये भी बड़ी सुंदर कविता है। तो इन सब विशेष बिंदुओं को लिख, लिख, याद करते हुए आप अपने प्रश्नों के उत्तर लिखेंगे। मिलते हैं अगले पाठ के पाठ विशेष के साथ। Good bye.